आज की इस वीडियो में हॉस्टल वार्डन एग्जाम के लिए बजट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एमसीक्यू करेंगे।
देखिएगा छत्तीसगढ़ बजट 2024 को साय सरकार ने किस नाम से पेश किया? तो राइट आंसर हो जाएगा किस नाम से पेश किया गया, तो अमृत काल के नींव का बजट, ठीक है। छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 को साय सरकार के द्वारा किस नाम से पेश किया गया है? तो अमृत काल के नींव का बजट। अगला क्वेश्चन है, देखिए इसके अतिरिक्त ग्रेड सीजी का थीम पर भी ये बजट जो है वो प्रस्तुत किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 किसके द्वारा पेश किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा श्री ओपी चौधरी जी के द्वारा छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 पेश किया गया। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 देखेंगे हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। वित्त मंत्री कौन है वर्तमान में? तो ओपी चौधरी जी हैं, ठीक है। इसके अलावा बजट पेश कब किया गया? तो 9 फरवरी 2024 को छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 पेश किया गया और ये छत्तीसगढ़ राज्य का 24वां बजट है, ठीक है। वित्त मंत्री के कार्यकाल का यानी ओपी चौधरी जी के कार्यकाल का ये पहला बजट होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि बजट का आकार कितना है? तो देखिए बजट का जो आकार है एक लाख सैंतालीस हजार चार सौ चालीस करोड़ रुपए, ठीक है। बजट की संज्ञा क्या दी गई है? तो छत्तीसगढ़ राज्य के अमृत काल के नींव का बजट। अगला है छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 कब पेश किया गया? देखिए कब पेश किया गया पूछा है, तो राइट आंसर हो जाएगा 9 फरवरी 2024 को छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 पेश किया गया। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ बजट 2024 के ब्रीफकेस में कौन सा चित्र अंकित था? देखिए जो ब्रीफकेस पेश किया गया था, ठीक है, उसमें एक उसमें भारत माता और छत्तीसगढ़ी माता इन दोनों का चित्र अंकित था, ठीक है। छत्तीसगढ़ बजट 2024 ब्रीफकेस किस शिल्प कला से बनाई गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा ब्रीफकेस जो था वो ढोकरा शिल्प से बनाया गया है, ऑप्शन नंबर बी ढोकरा शिल्प, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 में कुल आय कितना अनुमानित है? देखिए छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 का जो कुल आय है यानी सरकार को सभी क्षेत्रों से कितनी आय प्राप्त होगी, तो राइट आंसर हो जाएगा एक लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए, ठीक है। और 2023-24 में कितना अनुमानित था? तो एक लाख इक्कीस हजार पाँच सौ एक करोड़ रुपए आय अनुमानित था 2023-24 के बजट में। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 का अनुमानित कुल व्यय यानी कुल व्यय कहने करते हैं कि सभी क्षेत्रों में कुल खर्च कितना होगा, तो राइट आंसर है एक लाख सैंतालीस हजार चार सौ चालीस करोड़ रुपए, ठीक है। वही 2023-24 के बजट में एक लाख इक्कीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए अनुमानित था। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 का अनुमानित राजस्व व्यय कितना है? देखिए राजस्व व्यय कहने करते हैं कि गवर्नमेंट जो होगा वो सैलरी हो गया, पेंशन हो गया और ब्याज में जो खर्च होता है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, राजस्व व्यय के अंतर्गत आता है। तो इसमें कुल कितना अनुमानित है 2024-25 के बजट में? तो एक लाख चौबीस हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपए। वही 2023-24 के बजट में कितना अनुमानित था? तो एक लाख दो हजार पाँच सौ एक करोड़ रुपए दो हजार तेईस चौबीस के बजट में अनुमानित था कुल राजस्व व्यय, ठीक है।
छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 का अनुमानित पूंजीगत व्यय कितना है? देखिए पूंजीगत व्यय कहने का अर्थ है कि गवर्नमेंट जो होगा वो मशीनरी, उपकरण ये सब जो खरीदने में खर्च करेगी, ठीक है, वो क्या कहलाता है? पूंजीगत व्यय कहलाता है। तो 2024-25 का जो अनुमानित पूंजीगत व्यय है वो 22,300 करोड़ रुपए है और 2023-24 में कितना अनुमानित था? तो आठ अठारह हजार छः सौ साठ करोड़ रुपए। तो 2023-24 में अनुमानित पूंजीगत व्यय कितना था? तो 18,660 करोड़ रुपए, ठीक है। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 का अनुमानित राजकोषीय घाटा कितना है? देखिए राजकोषीय घाटा कहने का अर्थ है कि कुल खर्च और कुल प्राप्ति, सरकार जितना खर्च करेगी और कुल कितना प्राप्त करेगी, इन दोनों के बीच का जो अंतर होगा वो क्या कहलाता है? राजकोषीय घाटा कहलाता है। जैसे कि सरकार क्या करेगी, 100 रुपये खर्च करेगी, ठीक है, और प्राप्त कितना करेगी, 80 रुपये प्राप्त करेगी, तो इन दोनों के बीच का जो अंतर होगा वो क्या कहलाएगा? राजकोषीय घाटा कहलाएगा, ठीक है। तो 2024-25 का अनुमानित राजकोषीय जो घाटा है वो आपका सोलह हज़ार दो सौ छियानवे करोड़ रुपए है, ठीक है। कितना अनुमानित है? सोलह हज़ार दो सौ छियानवे करोड़ रुपए। और 2023-24 में कितना अनुमानित था? तो 15,200 करोड़ रुपए अनुमानित था 2023-24 के बजट में राजकोषीय घाटा। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 में कुल आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? देखिए कुल आय जो था उसमें कितने प्रतिशत की, तो 22% की वृद्धि हुई है। छत्तीसगढ़ प्रदेश की सकल राज्य उत्पाद, सकल देखिए छत्तीसगढ़ प्रदेश की सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी को कितने गुना बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है? कितने गुना? तो 2 गुना बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है। 5 लाख करोड़ रुपए है वर्तमान में, जिसे 5 लाख को कितना, 10 लाख करोड़ रुपए करोड़ रुपए करने का लक्ष्य रखा गया है। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ प्रदेश में नवीन कृषि एवं उद्यानिकी महाविद्यालय की स्थापना किया जाएगा, कितने? तो राइट आंसर हो जाएगा 4 नवीन कृषि एवं उद्यानिकी महाविद्यालय का स्थापना किया जाएगा, ठीक है। एक तो कहाँ, कुनकुरी जसपुर में, दूसरा रामचंद्रपुर बलरामपुर में, तीसरा खड़गांव, और ये जो खड़गांव है ये राजनांदगांव जिले में है, तीसरा है सिल्फी, चौथा है सिलफिली, ठीक है, जो कि सूरजपुर में स्थित है। यहाँ पर नवीन कृषि एवं उद्यानिकी महाविद्यालय का स्थापना किया जाएगा। इसके अतिरिक्त दुर्ग एवं सरगुजा जिले में कृषि यांत्रिकी कार्यालय का भी स्थापना किया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, फॉरेंसिक साइंस प्रयोगशाला की स्थापना किस विश्वविद्यालय में किया जाएगा? देखिए फॉरेंसिक साइंस प्रयोगशाला की जो स्थापना है ये पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय में किया जाएगा। किस छत्तीसगढ़ी भाषा के विकास हेतु बजट 2024 में राशि का प्रावधान किया गया है? देखिए कौन सा छत्तीसगढ़ी भाषा है जिसके विकास हेतु छत्तीसगढ़ में बजट 2024 में राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा गोंडी भाषा के लिए, ठीक है, गोंडी भाषा के लिए, और इसके लिए 2 करोड़ 50 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है बजट 2024-25 में, 2 करोड़ और कितना, 50 लाख रुपए।
अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में नवीन संगीत महाविद्यालय का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो देखिए नवीन संगीत महाविद्यालय का निर्माण नवा रायपुर में किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए कितने रुपए का प्रावधान किया गया है? देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए आठ हज़ार तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है बजट 2024-25 में, ठीक है। 8369 करोड़ का प्रावधान किया गया है और इसके अंतर्गत 18 लाख से अधिक घरों का क्या किया जाएगा, निर्माण किया जाएगा। छत्तीसगढ़ बजट 2024 में कृषि उन्नति योजना हेतु कितने करोड़ राशि का प्रावधान किया गया है? तो देखिए कृषि उन्नति योजना के लिए बजट में सर्वाधिक प्रावधान किया गया है, दस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। इसके अतिरिक्त देखिएगा कि 24.72 लाख से अधिक किसान को क्या करेंगे, समृद्ध करेंगे इसके अंतर्गत, ठीक है। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जल जीवन मिशन योजना हेतु कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर है 4500 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है जल जीवन मिशन योजना के लिए। श्री रामलला दर्शन योजना हेतु कितने करोड़ राशि का प्रावधान किया गया है? देखिए बजट 2024-25 में रामलला के दर्शन के लिए 35 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। ऑप्शन नंबर सी 35 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, ठीक है। इसके अंतर्गत प्रदेश सरकार क्या करेगी कि श्रद्धालुओं को श्री रामलला के दर्शन कराएगी। छत्तीसगढ़ बजट 2024 में कृषि बजट में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो देखिए कृषि बजट में 33% की वृद्धि की गई है, ठीक है। बजट 2024 में 13,435 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, 13,435 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ में सिंचाई परियोजना के लिए कितने करोड़ राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 300 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है सिंचाई परियोजनाओं। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ राज्य जल केंद्र स्थापना के लिए बजट में कितने राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 1 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ महिलाओं को स्वयं सहायता समूहों द्वारा रोजगार देने हेतु प्रावधानित राशि कितनी है? तो राइट आंसर हो जाएगा 561 करोड़ रुपए। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ बजट 2024 में सड़क निर्माण हेतु कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो देखिए छत्तीसगढ़ बजट 2024 में सड़क निर्माण हेतु 841 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अगला है, छत्तीसगढ़ यूथ हॉस्टल नई दिल्ली में सिविल सर्विस परीक्षाओं हेतु कितनी सीटों में की वृद्धि की गई है? देखिए पूर्व में पैंसठ था, जिसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, तो 200 सीट कर दिया गया है, ठीक है। और इसके तहत क्या होगा कि 5 वर्षों तक इनको निःशुल्क भोजन भी दिया जाएगा। अगला है, छत्तीसगढ़ महतारी वंदन योजना 2024 के लिए बजट में कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 3000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। और इसके तहत क्या किया जाता है कि 12,000 रुपए प्रति वर्ष महिलाओं को प्रदान किया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा ग्राम पंचायत स्तरीय महिला सदन बनाने हेतु कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर है 50 करोड़ रुपए। अगला है, छत्तीसगढ़ के 5 शक्तिपीठों को विकसित करने हेतु प्रावधानित राशि है, कितने करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान किया गया है 5 शक्तिपीठों के विकास के लिए? तो राइट आंसर हो जाएगा 5 करोड़ रुपए।
तेंदुपत्ता संग्राहकों को प्रति मानक बोरा में कितने रुपए की वृद्धि की गई है? तो राइट आंसर है पचपन सौ रुपये, ठीक है। पूर्व में कितना दिया जाता था? चार हजार रुपये, जिसे बढ़ाकर कर दिया गया है पचपन सौ रुपये और इसके लिए बजट में पैंतीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य पुलिस बल में कितने पदों की वृद्धि की घोषणा किया गया है? कितने पदों की? तो राइट आंसर है एक हजार नवासी। नेक्स्ट है, अमृत मिशन योजना के लिए कितने राशि का प्रावधान किया गया है? तो देखिए अमृत मिशन योजना के लिए 700 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। छत्तीसगढ़ में नालंदा परिसर की तर्ज पर नवीन लाइब्रेरी का निर्माण किया जाएगा, कितनी? तो राइट आंसर है 22 लाइब्रेरी का निर्माण किया जाएगा। छत्तीसगढ़ में साइंस सिटी निर्माण हेतु बजट में प्रावधानित राशि कितनी है? तो राइट आंसर है चौंतीस करोड़ रुपए। साइंस सिटी निर्माण हेतु बजट में कितनी राशि का प्रावधान है? तो चौंतीस करोड़ रुपए। वर्ष 2024 में सिम्स के नवनिर्माण के लिए बजट में कितने राशि का प्रावधान किया गया है? देखिए सिम्स जो कि बिलासपुर में है, ठीक है, इसके नवनिर्माण के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो इसके लिए 700 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अटल श्रम शक्ति योजना के लिए बजट में कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर है 123 करोड़ रुपए अटल श्रम शक्ति योजना के लिए बजट 2024 में प्रावधान किया गया है। छत्तीसगढ़ बजट 2024 में बिजली बिल हाफ योजना हेतु कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा एक हज़ार दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है बिजली बिल हाफ योजना के लिए। छत्तीसगढ़ अधोसंरचना विकास को प्रोत्साहित करने हेतु बजट में कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर है आठ हज़ार तीन सौ सत्रह करोड़ रुपए। कटघोरा से डोंगरगढ़ रेल लाइन निर्माण हेतु कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर है 300 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है कटघोरा से डोंगरगढ़ रेल लाइन निर्माण के लिए। छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो इसके लिए दो हज़ार सात सौ अठासी करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के लिए आठ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा सिंचाई के लिए किसानों को पाँच एचपी पंप तक मुफ्त बिजली दिया जाएगा। इसके लिए बजट 2024-25 में कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो पैंतीस सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है पाँच एचपी पंप तक मुफ्त बिजली के लिए। सौर सुजला योजना के लिए बजट 2024-25 में कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 670 करोड़ रुपए। अगला है, दीनदयाल उपाध्याय भूमिहीन कृषि मजदूर योजना के लिए बजट में कितनी राशि दिया जाएगा? इसके लिए कितनी राशि दिया जाएगा? देखिए दीनदयाल उपाध्याय भूमिहीन कृषि मजदूर योजना के तहत कितनी राशि दिया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दस हजार रुपये दिया जाता है, ठीक है। और बजट में इसके लिए पाँच सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है।
500 करोड़ का प्रावधान किया गया है। छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 में स्वच्छ भारत मिशन के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 400 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 में किस विभाग को सर्वाधिक बजट आवंटित किया गया है? किस विभाग को? तो राइट आंसर हो जाएगा स्कूल शिक्षा विभाग को। कुल बारह हजार चार सौ नवासी करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है स्कूल शिक्षा विभाग के लिए। इसके बाद है दूसरा नंबर पर पंचायत एवं ग्रामीण विकास, तीसरे नंबर पर कृषि विभाग और चौथे नंबर पर महिला एवं बाल विकास विभाग।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 का आकार कितना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक लाख सैंतालीस हजार चार सौ छियालीस करोड़ रुपए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आगे चलते हैं। तो देखिए अब हम लोग शुरू करते हैं केंद्रीय बजट 2024-25, ठीक है। इसमें भी हम लोग टॉप फिफ्टी एमसीक्यू करेंगे। तो देखिएगा पहला क्वेश्चन है कि संसद में पूर्ण बजट 2024 किसके द्वारा पेश किया गया? तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा option number A Nirmala Sitharaman, ठीक है। इनके द्वारा संसद में पूर्ण बजट 2024-25 पेश किया गया है। इसके अलावा नरेंद्र मोदी जी सबको पता होगा देश के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। अमित शाह जी देश के गृह मंत्री हैं और, और द्रौपदी मुर्मू जी भारत की राष्ट्रपति हैं। अगला सवाल देखेंगे दोस्तों। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या होता है बजट शब्द का मतलब दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए बजट शब्द, बजट जो शब्द होता है वो फ्रेंच भाषा के बगेट से लिया गया है और इसका अर्थ होता है चमड़े का थैला। क्या अर्थ होता है इसका? तो चमड़े का थैला। आपसे क्वेश्चन में यह भी पूछ सकता है कि बजट शब्द का अर्थ क्या होता है, तो इसका जो अर्थ होता है वो होता है चमड़े का थैला, ठीक है। संविधान के अनुच्छेद बारह के अनुसार आम बजट एक वित्त वर्ष में सरकार की आय व्यय का लेखा जोखा होता है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश किया गया था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने आज यानी कि 23 जुलाई 2024 को सरकार का अंतरिम बजट 2024 पेश किया है। अगला देखेंगे, अगला पॉइंट है हमारा। इसके बाद है दोस्तों कि पूर्ण बजट आखिर होता क्या है, ठीक है। इसको पूर्ण बजट क्यों कहा गया? तो देखिए जुलाई में क्यों पेश हो रहा है बजट, तो वित्त मंत्री आमतौर पर सालाना केंद्रीय बजट पेश करती हैं। लोकसभा चुनाव के कारण इस बार दो बार बजट पेश हो रहा है। एक फरवरी 2024 को एक अंतरिम बजट पेश किया गया था, लेकिन अब जब सरकार का गठन हो गया है तब पूर्ण केंद्रीय बजट पेश किया जाएगा, पेश किया गया है, ठीक है। देश में लंबे समय से आम चुनाव के दौरान ऐसा देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, बजट 2024 में कृषि और उससे संबंधित क्षेत्र के लिए कितने लाख करोड़ आवंटित किए गए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा 1.52 लाख करोड़ रुपए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बजट 2024 में शिक्षा, रोजगार और कौशल के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 1.48 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है दोस्तों, शिक्षा हो गया, रोजगार और कौशल विकास के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2024 के अनुसार भारत की मुद्रास्फीति कितने प्रतिशत लक्ष्य की ओर बढ़ रही है? तो राइट आंसर हो जाएगा चार प्रतिशत, ठीक है। बजट 2024-25 के अनुसार भारत की जो मुद्रास्फीति है ये चार प्रतिशत लक्ष्य की ओर बढ़ रही है। अगला देखेंगे, पहली नौकरी के करने वालों के लिए कितने हजार रुपए की मदद की जाएगी? तो देखिए पहली नौकरी करने वालों को पंद्रह हजार रुपए की मदद की जाएगी, ठीक है। कौन कौन से जो होंगे इसके लिए पात्र होंगे। अगला क्वेश्चन है, बजट 2024 में शिक्षा, रोजगार और कौशल विकास के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 1.48 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है शिक्षा, रोजगार और कौशल के लिए। अगला देखेंगे, बजट 2024 के अनुसार भारत की मुद्रा स्फीति कितने प्रतिशत लक्ष्य की ओर बढ़ रही है? तो राइट आंसर हो जाएगा चार प्रतिशत, ठीक है। भारत की जो मुद्रा स्फीति है वो चार प्रतिशत लक्ष्य की ओर अग्रसर हो रही है। अगला देखेंगे, पहली नौकरी करने वालों के लिए कितने हजार रुपए की मदद की जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह हजार रुपए, ठीक है। देखिए एक लाख से कम सैलरी होने पर, एक लाख से एक लाख से कम सैलरी होने पर पंद्रह हजार तक की मदद की जाएगी, ठीक है। किसके तहत? तो E P F O, E P F O के तहत इसमें रजिस्टर्ड करवाना होगा। अगला देखेंगे, बजट 2024 के अनुसार देश भर में कितने नई इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा बारह। बजट 2024 के अनुसार पूरे देश भर में, ठीक है, बारह नए इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, कौशल विकास के लिए अगले पांच साल में कितने लाख युवाओं को कुशल बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा बीस लाख युवाओं को कौशल विकास के तहत, ठीक है, अगले पांच सालों में कुशल बनाने का लक्ष्य रखा गया है। पूर्वोत्तर राज्यों में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से कितनी शाखाएं स्थापित की जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा सौ से अधिक शाखाएं स्थापित किया जाएगा पूर्वोत्तर राज्यों में, ठीक है, India post bank payment bank. अगला देखेंगे, बजट 2024 में महिलाओं और लड़कियों को लाभ पहुंचाने वाली योजनाओं के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तीन लाख करोड़ का प्रावधान किया गया है महिलाओं और लड़कियों को लाभ पहुंचाने के लिए। अगला है, पीएम आवास योजना के तहत कितने करोड़ अतिरिक्त घर बनाए जाएंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन करोड़ अतिरिक्त घर बनाए जाएंगे पीएम आवास योजना के तहत। इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत एक करोड़ युवाओं को कितने हजार रुपए प्रति माह भत्ता दिया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा पांच हजार रुपये प्रति माह भत्ता दिया जाएगा, ठीक है। कितने कितने युवाओं को? तो एक करोड़ युवाओं को। अगला देखेंगे, बजट 2024 में कितने राज्यों में नए किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए जाएंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा पांच राज्यों में नए किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल है, बजट 2024 में बिहार राज्य को कितने हजार करोड़ रुपए की मदद दी जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा अंठावन हजार 900 करोड़ रुपए की मदद बिहार राज्य को दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं कि बिहार में छब्बीस हजार करोड़ों करोड़ रुपए का क्या किया जाएगा, सड़कों का जाल बिछाया जाएगा। कितने करोड़ का? तो छब्बीस हजार करोड़ का, ठीक है। निर्मला सीतारमण ने बताया कि पटना पूर्णिया एक्सप्रेसवे की भी मंजूरी दे दी गई है। इसके साथ ही बिहार की पीर पैंती में 2400 मेगावाट का पावर प्रोजेक्ट भी स्थापित किया जाएगा। इसी के साथ केंद्र सरकार गंगा पर दो नए ब्रिज भी बनाएगी, ठीक है। बाढ़ से निपटने और राहत के लिए 11,500 करोड़ रुपए दिया जाएगा बिहार राज्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रा लोन की रकम 10 लाख रुपए से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? देखिए मुद्रा लोन जो 10 लाख रुपए दिया जाता था इसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो 20 लाख रुपए कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत कितने करोड़ घरों को हर महीने 300 यूनिट बिजली फ्री में दिया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा 1 करोड़ घरों को, ठीक है। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत 300 यूनिट बिजली फ्री में दिया जाएगा 1 करोड़ परिवारों को। अगला देखेंगे, सोना और चांदी के गहनों पर कस्टम ड्यूटी कितनी काम कितनी कम कर दी गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा 6%। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं कुछ। देखिए दोस्तों बजट में, ठीक है, मोबाइल फोन हो गया और इसके जो पार्ट्स हो गए और चार्जर, ये सभी क्या कर दिया गया है, सस्ता कर दिया गया है। सोना चांदी प्लेटिनम ये सब भी सस्ता हो गया है। कैंसर के इलाज से जुड़ी जो दवाइयाँ होती हैं वो भी सस्ता हो गई हैं। सोलर पैनल और सोलर सेल ये भी सस्ता हो गया है। 25 आवश्यक जो खनिज होते हैं ये भी क्या कर दिया गया है, वो सस्ता कर दिया गया है। लेकिन जो पीवीसी फ्लैक्स हो गया, बैनर हो गया, ये सब का भी क्या कर दिया गया है, महंगा कर दिया गया है। कुछ दूरसंचार के उपकरण भी महंगे कर दिए गए हैं। अगला देखेंगे, बजट 2024 के अनुसार कितने लाख रुपए की आमदनी तक कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा? तो कितने लाख आमदनी तक कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा? तो 0 से 3 लाख, ठीक है, 0 रुपए से 3 लाख तक की यदि आपकी इनकम है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। देखेंगे दोस्तों कुछ अगला क्वेश्चन है, 3 से 7 लाख रुपए तक की आय पर कितने प्रतिशत का टैक्स लगेगा? तो यदि आपकी आय 3 से 7 लाख रुपए है तो आपको देने होंगे 5% का टैक्स। कितना? 5% का, ठीक है। देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए जो पुराना आपका टैक्स स्लैब था, ठीक है, जिसमें तीन जीरो से 3 लाख था, इसमें जीरो टैक्स लगता था और इसमें भी प्रावधान किया गया है 2024-25 का जो बजट है इसमें भी वही है कि 0 से 3 लाख पर क्या है, जीरो टैक्स है। लेकिन 3 से 6 लाख पर क्या था, 5% था, जिसे बढ़ाकर क्या कर दिया गया है, 3 से 7 लाख कर दिया गया है, 1 लाख रुपए बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और 6 से 7 लाख पर कितना था, तो 10% का टैक्स लगता था, जिसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, 7 लाख से 10 लाख पर 10% का टैक्स कर दिया गया है। और ओल्ड, ओल्ड जो टैक्स स्लैब था उसमें यदि 12 लाख से 15 लाख पर कितना टैक्स था, तो बीस, 20% था। और नए में क्या हो गया है कि 12 लाख से 15 लाख पर सेम है, कुछ बदलाव नहीं किया गया है, 20% ही लगेगा, ठीक है।
इसके बाद है पंद्रह लाख, तो पंद्रह लाख से ऊपर के जितने भी हैं उसमें तीस परसेंट का टैक्स लगेगा। यानी कि बारह से पंद्रह लाख में बदलाव नहीं किया गया है, जीरो से तीन में नहीं किया गया है और पंद्रह लाख से ऊपर में बदलाव नहीं किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह लाख रुपए से ऊपर की आय पर कितने प्रतिशत का टैक्स लगेगा? तो देखिए पंद्रह लाख, पंद्रह परसेंट से एबोव इस पर कितना का टैक्स लगेगा? तो तीस परसेंट का टैक्स लगेगा, तीस परसेंट का टैक्स लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2024 के अनुसार पूर्वोत्तर राज्यों के लिए कौन सी योजना बनाई जाएगी? तो देखिए बजट 2024 के अनुसार जो पूर्वोत्तर राज्य हैं इनके लिए कौन सी योजना बनाई जाएगी? तो पूर्वोदय योजना। कौन सी योजना? पूर्वोदय योजना, ठीक है। और याद रखिएगा दोस्तों कि इस योजना में कौन-कौन से राज्य शामिल हैं, तो एक तो हो गया बिहार राज्य हो गया, ठीक है, बिहार के अलावा कौन सा, तो झारखंड हो गया, बिहार के अलावा झारखंड और झारखंड के अलावा ओडिशा, ओडिशा के अलावा आपका आंध्र प्रदेश, ये सभी राज्य इसमें क्या होंगे, शामिल होंगे। बजट 2024 के अनुसार किस राज्य में महाबोधि और विष्णुपद कॉरिडोर का विकास होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा बिहार। बिहार में दोस्तों महाबोधि और विष्णुपद कॉरिडोर का विकास किया जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं, गया में विष्णुपद मंदिर और बोध गया में महाबोधि मंदिर का आध्यात्मिक महत्व बहुत ही अधिक है। हम उन्हें विश्व स्तरीय पर्यटन स्थल बनाने के लिए सफल काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तर्ज पर वहां पर क्या होगा, कॉरिडोर का विकसित करेंगे। उन्होंने आगे कहा कि बिहार में राजगीर और नालंदा के लिए एक व्यापक विकास पहल की भी की जा जाएगा और ओडिशा में पर्यटन को बढ़ावा देंगे, जिसमें प्राकृतिक सुंदरता, मंदिर, शिल्पकला, प्राकृतिक परिदृश्य, वन्यजीव अभयारण्य और प्राचीन समुद्र तट भी शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2024 में पीएम अर्बन हाउसिंग प्लान के लिए कितने लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 10 लाख करोड़, ठीक है। कितना किया गया है पीएम अर्बन हाउसिंग प्लान के लिए? तो 10 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। बजट 2024 के अनुसार सिडनी की कितनी नई शाखाएं 2024 में खोली जाएंगी? तो राइट आंसर हो जाएगा 24, ठीक है। बजट 2024-25 में सिडनी के लिए 24 नई शाखाओं का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि सिडनी, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो small industries development bank of India, और इसका स्थापना हुआ था 2 अप्रैल 1990 को, और इसका मुख्यालय है दोस्तों लखनऊ, जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में है। अध्यक्ष कौन है? तो अध्यक्ष एवं एमडी है इसके मनोज मित्तल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बजट 2024 में सरकार ने विकसित भारत के लिए कितनी नई प्राथमिकताएं बताई है? तो देखिए बजट 2024 में सरकार के द्वारा विकसित भारत के लिए, ठीक है, कितनी नौ प्राथमिकताएं बताई गई हैं? तो नौ प्राथमिकताएं बताई गई हैं। कौन-कौन से हैं तो देखेंगे।
देखिएगा दोस्तों, एक तो कृषि, दूसरा रोजगार, तीसरा सोशल जस्टिस, चौथा मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज, पांचवा एनर्जी और छठवां है अब अर्बन डेवलपमेंट, सातवां इंफ्रास्ट्रक्चर, आठवां इनोवेशन रिसर्च एंड डेवलपमेंट और नौवां है दोस्तों नेक्स्ट जनरेशन रिफॉर्म, ठीक है। यानी कि सरकार ने कितनी विकसित भारत के लिए कितनी नई प्राथमिकताएं बताई हैं, तो नौ प्राथमिकताएं बताई हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बजट 2024 के प्रधानमंत्री जनजाति उन्नत ग्राम अभियान के तहत कितने हजार गांवों को लाभान्वित किया जाएगा? तो देखिए बजट 2024 के अनुसार प्रधानमंत्री जनजाति उन्नत ग्राम अभियान के तहत कुल तिरसठ हजार तिरसठ हजार गांवों को लाभान्वित किया जाएगा, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। जनजातीय समुदाय की सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार किया जाता है। इसके अंतर्गत जनजातीय उन्नत ग्राम के तहत जनजातीय परिवारों के पूर्ण कवरेज के लिए उठाए जाएंगे महत्वपूर्ण कदम। तिरसठ हजार गांवों को पाँच करोड़ जनजातीय लोग होंगे इसमें लाभान्वित, ठीक है। कितने? तिरसठ हजार गांव के पाँच करोड़, पाँच करोड़ जो जनजाति हैं वो इसके तहत लाभान्वित होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2024 के अनुसार खरीफ फसलों के लिए डिजिटल सर्वेक्षण कितने जिलों का किया जाएगा? तो राइट आंसर है 400, 400 जिलों का डिजिटल सर्वेक्षण किया जाएगा, ठीक है। क्यों? तो खरीफ फसलों के लिए। बजट 2024 में बच्चों के लिए कौन सी योजना शुरू की जाएगी की जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एनपीएस वात्सल्य योजना। कौन सी योजना? तो एनपीएस वात्सल्य योजना बच्चों के लिए शुरू किया जाएगा। बजट शब्द का अर्थ क्या होता है? देखिए स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए बजट जो शब्द होता है इसका अर्थ हमने देखा था, इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है चमड़े का थैला, ठीक है। क्या होता है दोस्तों? चमड़े का थैला इसका अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला बजट 7 अप्रैल 1860 को किसने पेश किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा जेम्स विल्सन ने। जेम्स विल्सन वो बंदा था जिसने 7 अप्रैल 1860 को बजट पेश किया था भारत में। भारत में पहला बजट कब पेश किया गया था? तो देखिए भारत में जो पहला बजट पेश हुआ था वो हुआ था आपका 18 फरवरी 1860 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में बजट शब्द की जगह क्या प्रयोग हुआ है? ऑप्शन है दोस्तों एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट और वार्षिक वित्तीय विवरण, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त दोनों। अगला है, भारत में कौन सा मंत्रालय जो है वो बजट तैयार करता है? तो कौन सा मंत्रालय बजट तैयार करता है? वित्त मंत्रालय बजट तैयार करता है, ठीक है। और फाइनेंस मिनिस्टर कौन है वर्तमान में? तो निर्मला सीतारमण, उन्हीं के द्वारा बजट 2024-25 पेश किया गया है। अगला है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो देखिए जो स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया गया था, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, किसने पेश किया था? तो आर के शनमुखम चेट्टी ने, इनके द्वारा पेश किया गया था, ठीक है। कब पेश किया गया था? तो 26 नवंबर को, 26 नवंबर 1947 को आर के शनमुखम चेट्टी के द्वारा स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया गया था। भारत की पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी? तो देखिए भारत की जो पहली महिला वित्त मंत्री थी वो थी इंदिरा गांधी। अगला क्वेश्चन है, लगातार सातवीं बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? तो देखिए लगातार सातवीं बार बजट पेश करने वाली जो पहली महिला वित्त मंत्री बनी है वो है निर्मला सीतारमण। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के कितने प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया, ठीक है। देखेंगे दोस्तों, एक तो जवाहरलाल नेहरू जी, दूसरे इंदिरा गांधी और तीसरे आपका राजीव गांधी, ठीक है। सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड किस नेता के नाम है? तो राइट आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई, ठीक है। इन्होंने कितनी बार बजट पेश किया? तो इन्होंने दोस्तों कुल 10 बार बजट पेश किया था। कितनी बार पेश किया? तो 10 बार बजट किया, अठारह सौ बासठ से लेकर 69 तक। अगला क्वेश्चन है, अंतरिम बजट को क्या कहा जाता है? तो देखिए ऑप्शन है दोस्तों mini budget, vote and account, उपयुक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका उपरोक्त दोनों कहा जाता है, ठीक है। मिनी बजट भी कहा जाता है, वोट ऑन अकाउंट भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस साल में बजट दो बार प्रस्तुत किया जाता है? तो देखिए ऑप्शन है आपका leap year, election year, century year या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इलेक्शन ईयर। इस बार 2024 में क्या था, लोकसभा इलेक्शन था, इसलिए दो बार दो बार बजट जो है वो पेश किया गया था।
आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही दोस्तों जितने में आप गुटखा खा के थूक देते होंगे उससे भी कम प्राइस में मैं आपको इसका पीडीएफ देने वाला हूं, मात्र पाँच रुपये, ठीक है। दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन करें और पाँच रुपये केवल पेमेंट करें। इसके साथ ही मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप करें, आपको इसका पीडीएफ तुरंत ही मिल जाएगा। Thank you.